नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल में और आज मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ यूरिक एसिड की। पेशेंट्स जिनमें यूरिक एसिड बढ़ जाता है और यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से उन्हें जॉइंट्स पेन, बॉडी एक्स और इनसे अलावा किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं। स्पेशली जो यूरिक एसिड बढ़ने से किडनी में प्रॉब्लम देखी जाती है वो है स्टोन फॉर्मेशन। चलिए तो अब मैं आपको बताती हूँ कि हाई यूरिक एसिड होने किस किस वजह से हो सकता है, क्या क्या कॉजेज हैं। अगर आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन हो गया है और वाटर रिटेंशन होने की वजह से आप डाययूरेटिक्स ले रहे हैं, आप कोई ऐसी मेडिसिन ले रहे हैं कि आपको यूरिन बार बार जाना पड़ रहा है, तो उसकी असर की वजह से भी यूरिक एसिड बढ़ सकता है। अगर आप ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, ज़्यादा सोडा ड्रिंक्स ज़्यादा ले रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा फूड जिसमें कि फ्रक्टोज नामक शुगर होता है, उन फूड्स को ज़्यादा ले रहे हैं आप, ये हेरिडिटरी भी हो सकता है। अगर आप हाइपरटेंसिव हैं तो आपके यूरिक एसिड बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आपने इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स ली हैं तो भी यूरिक एसिड राइज होने के चांसेस आपकी बॉडी में डेवलप हो जाते हैं। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट, होम्योपैथिक में बहुत सी मेडिसिन्स हैं जो कि बहुत इफेक्टिव हैं अगर उनको आप प्रॉपर एडवाइस पर लें और प्रॉपर रिपीटेशन के साथ लें। चलिए तो शुरू करते हैं पहली मेडिसिन। क्रोनिक केसेस, पुराने केसेस जिनमें पेशेंट किसी भी फॉर्म की हीट टॉलरेट नहीं कर पाता है, ना सिकाई टॉलरेट कर पाता है, ना कोई गर्म खाना खा पाता है, उसके बाद से प्रॉब्लम हो जाती है, गर्म ड्रिंक लेता है उसके बाद से उसको प्रॉब्लम हो जाती है। और गाउटी पेन्स उसकी बॉडी में यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से बहुत ज़्यादा गाउटी पेन है, लेसिनेटिंग है, अभी यहाँ था यहाँ से लेसिनेट करके यहाँ आ गया, मतलब शिफ्टिंग पेन्स उसकी बॉडी में होंगे। और मेन करेक्टरिस्टिक फीचर होगा कि सिक्स पी एम से फोर ए एम तक उसका पेन बढ़ रहा है। मार्क कीजिए सिक्स पी एम से फोर ए एम तक उसका पेन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। और साथ ही साथ अगर हम उसके पेशेंट के पास बैठे तो बैड स्मेल आती है उसकी बॉडी से। तो ऐसे केस में जो रेमेडी मेडिसिन निकल के आती है फ्रेंड्स वो है ग्वायकम। गायकम अगर आप लेते हैं तो, और आपको ये सारे अंडरलाइन सिम्टम्स है जो अभी मैंने मेंशन किए हैं, then it will give you hundred percent relief. इस ग्वायकम के पेशेंट को इतना तेज पेन होता है कि वो इमोबाइल हो जाता है, वो मूव नहीं कर पाता, उसको डर लगता है चलते हुए, जैसे वो चलता है तो उसका पेन बढ़ जाता है। ये तो थी ग्वायकम। एक और मेडिसिन आती है जिसका नाम है लिथियम कार्ब। लिथियम कार्ब के जो मेन फीचर होता है वो ये होता है कि किसी एक जॉइंट तक स्टिफनेस ना रह के पेशेंट की बॉडी पूरी स्टिफ हो जाती है। बॉडी का कोई भी हिस्सा अगर उसका हिलता है तो उसको पेन महसूस होता है। इसके अलावा जो जॉइंट्स, मान लीजिए नी जॉइंट है या फिर नी जॉइंट है आपका, एल्बो जॉइंट है, रिस्ट जॉइंट है, जो इन जॉइंट्स के ऊपर की स्किन कवरिंग है उस कवरिंग पर बहुत ज़्यादा इचिंग होती है। और इचिंग के साथ साथ अगर पेशेंट जिस जिस वक्त इचिंग या पेन हो रहा होता है उसे गर्म पानी की धार बांधता है, पोर अप करता है, तो इस पेशेंट को गर्म पानी से बहुत आराम मिलता है। अगर ये सारे सिम्टम्स हैं कि पूरी बॉडी में स्टिफनेस है, स्किन के ऊपर इचिंग है और गर्म पानी की सिकाई से आपको आराम मिल रहा है, तो आप लिथियम कार्ब ले सकते हैं। अगली मेडिसिन आती है बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड में यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और बहुत ज़्यादा बढ़ने की वजह से जो यूरिनरी सिस्टम के सिम्टम्स हैं वो भी अपियर हो जाते हैं, मोर मार्क्ड हो जाते हैं। यूरिक एसिड के जो क्रिस्टल्स होंगे, क्योंकि वो ज़्यादा बढ़ गए हैं, वो डिपॉजिट हो जाते हैं आपकी किडनी में। वो किडनी में डिपॉजिट हो जाएंगे और वो स्टोन फॉर्मेशन कर देंगे, पथरी बना देते हैं वो किडनी में डिपॉजिट होकर। और कंप्लेंट्स जो होंगी ना कि किडनी किडनी की, बल्कि किडनी प्लस जॉइंट्स दोनों की कंप्लेंट्स पेशेंट को आ जाती हैं। पेशेंट स्टिफ हो जाता है, मूव करते वक्त उसे बहुत दिक्कत होती है, टेंडरनेस उसके जॉइंट्स में होगी, स्टिफनेस उसके जॉइंट में होगी, स्वेलिंग उसके जॉइंट में आ जाएगी, रेडनेस उसके जॉइंट में रहेगी। अगर ये सारे सिम्टम है तो benzoic acid must be given और शुड बी गिवन। नेक्स्ट आती है लीडम पाल। लीडम पाल का मेन करेक्टरिस्टिक फीचर है कि पेशेंट को नीचे की तरफ से पेन बढ़ने शुरू होते हैं और ऊपर की तरफ आ जाते हैं, और जैसे जैसे वो ऊपर ऊपर बढ़ते हैं उनकी इंटेंसिटी यानी कि दर्द भी वो बढ़ता रहता है, ठीक है ना। और इसके अलावा जो high level of uric acid अगर ब्लड में पेशेंट के आ रहा है, जब ब्लड में यूरिक एसिड का ज़्यादा कंसंट्रेशन आएगा तो यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स जो होंगे जगह जगह जॉइंट पर डिपॉजिट हो जाते हैं, वो जम जाते हैं, जिससे कि पेशेंट को बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स बढ़ जाती हैं। और लीडम पाल के पेशेंट में मेनली जो कंप्लेंट्स बढ़ती हैं वो आफ्टर हैविंग अल्कोहल और मीट। अगर उसने लास्ट नाइट अल्कोहल और मीट का कंजम्पशन किया है, खाया है, तो very early in the morning उसकी जितने भी पेन्स होंगे बॉडी के वो उसको बढ़े हुए मिलते हैं। Last medicine is Urtica urens. Urtica urens her type की यूरिक एसिड के बढ़े हुए केसेस में हम दे सकते हैं। वो पुराने हैं, क्रोनिक हैं या फिर वो एक्यूट हैं, दो चार दिन से या विद इन टू आवर्स से ही हैं, सब में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। और अर्टिका यूरिन्स के पेन मेनली एंकल जॉइंट या फिर रिस्ट जॉइंट में लिमिटेड होते हैं। और इसके साथ साथ एंकल जॉइंट और रिस्ट जॉइंट में पेन के साथ साथ पेशेंट को किडनी में स्टोन भी अगर चेक कराया जाए तो उसको स्टोन भी मिलता है, तो इस केस में आप अर्टिका यूरिन्स दे सकते हैं। ये थी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो कि आपको हेल्प कर सकती हैं। इसके अलावा अगर आपके बॉडी में यूरिक एसिड की टेंडेंसी है तो आप लेग्यूमिनस थिंग्स कम खाएं, आप प्रोटीन वाली चीज़ें कम लें, दही कम खाएं अपनी डाइट में, नियमित टहलें और अपने बीपी को रेगुलराइज रखें।
For more information visit our website homeoblessings.com and subscribe my channel please. And if you want to ask anything, comment me in my comment box. Stay fit, stay healthy and keep motivating me. Thank you.